हिमाचल प्रदेश में बढ़ती महँगाई और बेरोजगारी से जनता परेशान है। वहीं माकपा ने भी इन समस्याओं को लेकर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। Shimla में सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करने के दौरान जिला सचिव संजय चौहान ने सरकार को जन विरोधी करार दिया है और कहा है, सरकार ने सत्ता में आने से पहले जो वादे किए थे, उन्हें पूरा करने में सरकार पूरी तरह से विफल रही है।
भारत की कम्युनिस्ट पार्टी की जिला कमेटी ने सोमवार को हिमाचल प्रदेश सरकार के चार वर्ष पूरे होने पर सरकार की विफलताओं व जन विरोधी नीतियों के विरुद्ध Shimla में प्रदर्शन किया। उपायुक्त कार्यालय से लेकर नाच तक जुलूस निकाला गया। इस दौरान जिला सचिव संजय चौहान ने सरकार पर जुबानी हमला बोलते हुए कहा कि भाजपा ने 2017 में चुनाव के दौरान जनता से जो वादे किए थे, सरकार में आने के बाद उन्हें अमल में लाने के लिए कोई भी कदम नहीं उठाए गए हैं। संजय चौहान ने कहा कि सरकार ने वादा किया था कि महँगाई कम की जाएगी और रोजगार के अवसर सृजित किए जाएँगे। वहीं किसानों को फसल का उचित मूल्य दिलवाया जाएगा और मजदूरी में वृद्धि की जाएगी।
प्रदेश में जो भाजपा की जयराम जी की सरकार है, उसको आज चार वर्ष पूर्ण हो रहे हैं। हमारी पार्टी सीपीआईएम के द्वारा आज ये जो चार वर्ष की जयराम सरकार की जो विफलताएँ हैं और जो इन चार वर्षों में जो जन विरोधी नीतियाँ लागू की गई है, उसके विरोध में आज प्रदर्शन किया जा रहा है। क्योंकि जब 2017 में आप देखें, यही भाजपा थी जिसने कहा था कि हम महँगाई कम करेंगे, हम बेरोजगारी कम करेंगे, हम कृषि का जो संकट प्रदेश के अंदर है उसको दूर करेंगे, परंतु आज क्या है, आज महँगाई प्रदेश के अंदर जो है वो चरम पर है। कोई दाल जो है सौ रुपये से कम नहीं है, सरसों का तेल जो है दो सौ बीस, दो सौ, ढाई सौ रुपये किलो मिल रहा है, गैस का सिलेंडर जो है वो एक हज़ार रुपये से ऊपर है, कमर्शियल सिलेंडर बाईस सौ पचास से। इसी तरीके से पेट्रोल, डीजल, शिक्षा, स्वास्थ्य, पीने का पानी, बिजली, बस का किराया, तमाम जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं लोगों की, वो जो है महँगी जयराम की सरकार ने की है। दूसरी ओर बेरोजगारी व्यापक है। आप देख रहे हैं साढ़े आठ लाख पढ़ा लिखा बेरोजगार है जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस में अपने रोजगार की इंतजार कर रहा है। और आज हिमाचल प्रदेश के अंदर 2017 में जो वार्षिक जो बेरोजगारी की दर थी वो 0.5 प्रतिशत थी। मई 2020 के अंदर वो जो है इसी भाजपा की नीतियों के चलते वो 28 प्रतिशत तक चली गई है। कोविड 19 के चलते जो संकट पैदा हुआ है, जो हमारा व्यापारी, जो पर्यटन व्यवसाय से जुड़ा हुआ था, परिवहन व्यवसाय से, आज सरकार उसको कोई भी राहत नहीं दी है। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि किस बात की आप रैली वहाँ पर कर रहे हैं, किस बात को लेकर आप प्रधानमंत्री को यहाँ पर बुलाकर जो है अपनी वाहवाही लूटना चाहते हैं, जनता के पैसे का करोड़ों रुपया खर्च। आज बासठ हजार करोड़ रुपया कर्ज है, उससे ज़्यादा जो है प्रदेश की सरकार के ऊपर, और सरकार जो है वो कर्ज देकर घी पीने का कार्य कर रही है। आज निरंतर आप देख रहे हैं कर्मचारी आंदोलन कर रहे हैं, पुलिस का कर्मचारी प्रदेश के अंदर पहली बारी अपनी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री के पास पहुंचा, आउटसोर्स का कर्मचारी, करुणामूलक, ये जो नई पेंशन स्कीम को खत्म करके इसी भाजपा ने वायदा किया था 2017 में कि ओल्ड पेंशन स्कीम को हम लागू करेंगे, परंतु कोई वायदा पूरा नहीं किया। मैं समझता हूँ ये चार साल विफलता के, हमारी पार्टी जो है इसके खिलाफ जो है ये जो जन विरोधी नीतियां हैं, जो मजदूर, किसान, छात्र, नौजवान, युवा को जो है यहाँ पर उनकी मांगों को हल नहीं कर पा रही है, इनके विरुद्ध जो है आंदोलन तेज करेगी। और आने वाले समय में ये जो जिस प्रकार से अभी उपचुनाव में आपने देखा है, चारों सीटें भाजपा हारी है, आने वाले चुनाव में भी ये तय कर दिया है जनता ने कि इस भाजपा की सरकार को, जन विरोधी सरकार को जो है वो आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश में अवसर प्रदान ना किया जाए। और हम जो है सीपीएम वैकल्पिक नीतियों के लिए जो है संघर्ष तेज करेंगे और आगामी समय में एक विकल्प के तौर पर प्रदेश के अंदर अपने आप को प्रस्तुत करेंगे।
Bureau report, city channel, Shimla.